हेलो जी, हेलो हेलो हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, केम छो, कैसे हो आप सब? मैं तो बिल्कुल चंगी हूँ, मैं बिल्कुल बढ़िया हूँ, है ना। देखते हैं आज आपके रिलेशनशिप की रीडिंग होगी, आपके रिश्ते की रीडिंग होगी। इस पर्सन का संदेश आपके लिए क्या होगा ये देखकर बताऊंगी कि क्या है उनका हाल, हाल कैसा है जनाब का, है ना, क्या ख्याल है आपका, ये देखने की कोशिश करेंगे आज की रीडिंग में। और मिस मत करना कोई भी चीज़, सारी की सारी गाइडेंस लेके जाना। एंड कोशिश करेंगे आपको क्लैरिटी दें, कोशिश करेंगे आपको थोड़ी बहुत गाइडेंस दें, कोशिश करेंगे आपके अंदर जितनी सारी चीज़ें हैं, जो डाउट्स हैं, जो प्रश्न हैं, उनके सवालों के जवाब मैं आपको दूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रीडिंग। लेके एंजल्स का नाम, अपने पर्सन के बारे में सोचिए। Rebuild, open up, choose your battles, ठीक है, open up, choose your battles, rebuild, strengthening bonds, teach, release, success and growth. बहुत ही, बहुत ही आ, मुझे मतलब you know satisfy करने वाली रीडिंग आ रही है, जहाँ ऐसा लग रहा है कि there is a new energy entering into your life, there is something जिसको आप काफ़ी टाइम से मिस कर रहे थे। नंबर्स, नंबर तेरह, सोलह, number four, number eight, number seven, number one, number five. आपके लिए ये पूरा साल ऐसा लगता है कि पूरे साल का मैं फुटप्रिंट देख रही हूँ, जहाँ पे कहीं ना कहीं आपने जो जो चीज़ें पिछले साल छोड़ी है ना, वो चीज़ें इस साल के लिए डिसाइड कर रखी हैं। कहीं ना कहीं जो चीज़ें आपके मन में रही हैं उसको आप करने की कोशिश कर रहे थे और वो चीज़ अधूरी रही है, वो चीज़ें यहाँ पे पूरी होती हुई दिख रही है। अगर मैं आपके पर्सन की एनर्जी बताऊँ, ऐसा लगता है कि किसी चीज़ में या कोई पेपर रहा है, कोई एग्ज़ाम रहा है, कोई चीज़ ऐसी रही है जो इनकी बिल्कुल भी अच्छी नहीं गई है। मतलब this person is worried about the result, लेकिन कहीं ना कहीं अपनी वरी को रिलीज़ करते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा अपने पर्सन के बारे में अगर आप सोच रहे हो तो उसका रीज़न ये है कि this person is also thinking about you. क्यों ऐसा लगता है कि काफ़ी चीज़ें ट्राई करने के बाद ना ये पर्सन ज़ीरो से अपने आप को उठाने की कोशिश कर रहे हैं, ज़ीरो से किसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं, ज़ीरो से किसी चीज़ को ट्राई करने की कोशिश कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं ना ये पर्सन ना आपके सामने ये दिखाना चाहते हैं, ये किसी भी कीमत पर ना जो इनकी बोली हुई चीज़ें हैं वो आप मजाक में सोचने की गलती मत करना। ऐसा लग रहा है कि चौबीसों घंटे ये कुछ नया एक्सप्लोर करते रहते हैं। चौबीसों घंटे हो सकता है रिलेशनशिप के बारे में पढ़ रहे हो, हो सकता है कि अपनी एनर्जी की क्लेंजिंग ये पर्सन कर रहे हों, ठीक है, इधर उधर से सॉल्यूशन देखने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा लगता है कि पूरी तरीके से मात खाने के बाद ऐसा लगता है कि इन्होंने सारे पैंतरे आजमा लिए हैं, सारी चीज़ें इन्होंने ट्राई कर ली है। ऐसा लगता है कि मार्केट में जैसे फॉर एग्जांपल किसी को कोई चोट लगी है तो उस चोट के लिए जो दवा है इन्होंने अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ी है उस दवा को ढूँढने में, अपनी तरफ से इन्होंने कोई भी मिस्टेक नहीं की, कोई भी चीज़ इन्होंने छोड़ी नहीं, हर रास्ता इन्होंने मतलब देख लिया है ना, ट्राई कर लिया, पर यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि इनसे कोई ना कोई चीज़ चूक रही है, फिर भी ये पर्सन किसी चीज़ पे काम कर रहे हैं, अपना दिल खोल के रख रहे हैं ये पर्सन, और ये चाहते हैं कि आपके ही सामने ना उन चीज़ों को ये रिलीज़ कर दें। जैसे कि आपने इनको कभी कुछ बोला है या आपकी कोई बात है, या फिर आपने इनको रीच आउट नहीं किया, आपने इनको कांटेक्ट नहीं किया, वो चीज़ जो इनको परेशान कर रही है उसको ये अपने दिल से, अपने जहन से पूरी तरीके से निकाल देना चाहते हैं। उसको ये अपने दिल में बांध के नहीं रखना चाहते हैं जिससे उनका नुकसान हो, क्योंकि this person is thinking a lot. ऐसा लग रहा है कि देखो आप इनकी बातों से कितना ज़्यादा हर्ट हो, मैं ये तो देख रही हूँ, आपको कितनी ज़्यादा चोट पहुँची है, पर क्या आपने कभी इस इंसान के बारे में सोचा है? क्या आपने कभी सोचा है कि इतनी बार चोट खाने के बाद, आपसे रिजेक्शन मिलने के बाद ये इंसान कैसे अपने आप को उठाते हैं? क्या आपने कभी सोचा है कि इतनी बार मात खाने के बाद ये पर्सन किस तरीके से अपने आप को उठाते हैं? इतनी बार मात खाने के बाद ये पर्सन किस तरीके से अपने आप को आपके सामने खड़ा करते हैं? फिर से कैसे बेशर्मों की तरह लाज लिहाज के बिना ये पर्सन आपके सामने आ जाते हैं। वो है इनका प्यार। ये आपके साथ कुछ बहुत सॉलिड चाहते हैं, आपके साथ ये जो बॉन्ड है वो स्ट्रेंथन करना चाहते हैं। अब चल भले ही यहाँ पे शीत लहर आए, अब भले ही यहाँ पे ऐसी चीज़ आए जो आप दोनों को बहुत कोशिश करे, देयर इज़ अ फोर्स, मैं देख रही हूँ एक पावर है, एक फोर्स है जो आपकी लाइफ में बार बार कुछ ऐसे तूफ़ानों को लेके आ रही हैं, बार बार कुछ ऐसे आ, मतलब कहते नहीं है अड़चन आप दोनों के रास्ते में पैदा कर रही हैं जानबूझ के, जहां आपको ऐसा लग रहा है कि जानबूझ के कुछ ऐसे अड़चन, मतलब कोई आ, कांटे डालने की कोशिश करिए जहाँ पे आप दोनों का ना मन खट्टा हो एक दूसरे से, आप दोनों का खट्टा हो मन। पर यहाँ पे आपकी बोली हुई बातें ना इस पर्सन के लिए गाइडेंस है। आप ही की बोली हुई बातें, आपकी बताई हुई बातें इस पर्सन को एक तरीके से हौसला दे रही है। आपका जो प्यार जो दिल में इन्होंने अलाइव रखा है ना, उसकी वजह से ये नो कॉन्टैक्ट में रह पा रही हैं, ठीक है। और उसी दुख को, उसी को रिलीज़, पता है मैं बता रही हूँ, इनकी ना बहुत उम्मीद रही है। ये अभी भी चाहते हैं ना कि कोई तो हो कभी इनको आके मनाने वाला या वाली, कोई तो हो कि इनके आंसू पोंछने वाले, जिनको पुचकार के प्यार से बोले कि चलो एक नई शुरुआत करते हैं। ये पर्सन अभी पूरी तरीके से अकेले पड़ गए हैं और इसी वजह से मुझे लगता है इनके अंदर मुझे बहुत पॉजिटिविटी, ये नेगेटिव नहीं हुए हैं इस सेपरेशन के बाद भी ना कड़वे नहीं हुए हैं। इनफैक्ट इस सेपरेशन के बाद इनमें और ज़्यादा समझ आती हुई दिखाई दे रही है। And with this this person wants to open up more. This person ये नहीं समझते कि इनका इमोशनल होना कमज़ोरी है इनकी, ये पर्सन नहीं चाहते कि आपके मुंह पर ये झूठ बोले या फिर ऐसे दिखाएं कि ये बहुत स्ट्रॉन्ग है आपके सामने। वो चीज़ें आपके सामने नहीं करना चाहेंगे, ना ही ये चाहते हैं, क्योंकि they want to show you what real love is, they want to win you. वो आपका दिल जीतना चाहते हैं। अब आपको सच बताएंगे, चाहे वो कितना कड़वा हो। आपने महसूस किया होगा इस पर्सन के साथ कि कोई लड़ाई में भी कोई चीज़ एक्सपोज हो जाती है, पर फिर भी इनके मन में कहीं ना कहीं ये चीज़ रहती है, फिर भी इनके मन में कहीं ना कहीं ये चीज़ रहती है कि ये आपके पास आएंगे। मतलब लड़ाई के बाद इनके मन में कभी भी ये नहीं आता कि अब तो मन खट्टा, भाई इसने मुझे ऐसे क्यों बोल दिया, छोड़ो ये भाड़ में जाए। थोड़े टाइम के लिए इनका गुस्सा बहुत ज़्यादा टेम्प्रेरी है, ठीक है। मुझे लगता है कि this person is choosing their battles. देख लो खुद ही कैसा, देखो ऐसा लग रहा है ना, जो चीज़ ये आपसे बोलकर कहना चाहते हैं या जो चीज़ ये दूसरों के सामने बताना चाहते हैं ना, उसको ना ये फ्रेम कर रहे हैं। मतलब मन ही मन किसी ऐसे दिन के बारे में सोच रहे हैं अभी जहाँ ये खड़े हों और ये सोच रहे हैं कि शायद इनकी कोई स्टेज परफॉर्मेंस है या बहुत लोगों को इनसे कुछ बोलना है। वहाँ पे इनकी जो सफलता में ना आपका राज बहुत बड़ा है, आपका हाथ बहुत ज़्यादा है। तो ये चाह रहे हैं कि ना लोगों के सामने अपनी बात को रखें कि ये चीज़ हुई, इसकी वजह से मुझे तकलीफ़ हुई और इसी तकलीफ़, इस हार्ट ब्रेक की वजह से, अपने पर्सन की बातों की वजह से और अपने पर्सन की वजह से ही मैं ये क्रेडिट उनको देना चाह रहा हूँ या चाह रही हूँ कि इन्होंने मतलब कि इन्होंने इतनी सारी चीज़ें सीखी और पार किया। वरना इनकी इनकी एनर्जी बहुत अलहड़ रही है, बहुत अलहड़ रही है, जहाँ पे ये किसी चीज़ पे टिकते नहीं हैं। अभी इनके सामने अगर पहाड़ भी टूट रहा हो ना, अब या तो ये रो के उस पहाड़ को वो करें या तो हंस हंस के करें। तो it's like choice is yours, it's like they are choosing कि इसको बहुत शांति से करेंगे पर भागेंगे कभी नहीं, पीठ नहीं दिखाएंगे, ये जान गए हैं। जहाँ तक सवाल है यहाँ पे नो कॉन्टैक्ट का, तो ये नो कॉन्टैक्ट भी ना कहीं ना कहीं इनको बहुत कुछ सिखा रहा है। कहीं ना कहीं इनके मन में ये चीज़ आ रही है कि मुझे अपने पर्सन के बिना रहना सीखना है ताकि मुझे खुद पर काम करना है। लेकिन 24 घंटे अगर बात होती रहेगी, 24 घंटे हम एक दूसरे में ही लगे रहेंगे तो फिर फ्यूचर का क्या? तो ऐसा लग रहा है ये रीडिंग में ना ये पर्सन फ्यूचर को लेके बहुत ज़्यादा सीरियस है कि अगर ये आपको चाहते हैं, अगर आपके साथ ये कुछ फ्यूचर चाहते हैं, बॉन्ड स्ट्रेंथ करना चाहते हैं, जिसको ये बहुत ज़्यादा मानते हैं, जिसको अपना दिल से बना चुके हैं, उसके साथ रहने के लिए भी इनको अभी इस समय प्रेजेंट में काम करने की ज़रूरत है, खुद को मजबूत बनाने की ज़रूरत है। इसीलिए देखो पास्ट की एनर्जी को let go करना चाहते हैं, उस तकलीफ़ को सह जाना चाहते हैं, आपसे बहुत कुछ सीखना चाहते हैं कि तूफ़ान में भी कैसे डट कर खड़े रहना है और दूसरों के प्रति हमेशा काइंड रहना है, दूसरों को हमेशा अपनी अच्छी साइड दिखानी है, चाहे मन में दस तूफान क्यों ना आ रहे हो। तो ऐसा मत तो डरो मत कि मिलते ही आपको कुछ बोलेंगे या डांटेंगे। ये पर्सन आपको बहुत शांत दिखेंगे, बहुत शांत दिखेंगे। इनफैक्ट आपकी चुप्पी और इनकी चुप्पी मिलके हो सकता है कि आपको अनकंफर्टेबल बनाए, बट आप देखना बहुत स्टेबल लगेंगे। आपको देखकर ही, जिसे कहते हैं आपको देखकर ही अपनी ज़बान को खोलेंगे। जो चीज़ आपको अच्छा ना लगे उस चीज़ को कभी नहीं करेंगे ये पर्सन, ठीक है ना। It's like they want you so badly कि जैसा आप कहोगे वैसा ही करेंगे, प्यार के लिए कुछ भी, क्योंकि everything is fair in love and war. आपके प्यार में इतनी ताकत है कि आपके प्यार ने इनको बदल दिया। इतना आसान नहीं था ये। This reading is dedicated to your love. They are not joking with you. In fact ये लॉन्ग लास्टिंग लव है, आप इनके लाइफ से, आप इनके दिल से लव नहीं हटा पाओगे। इनफैक्ट ये स्टोरी तो ऐसी है जो किताबों में लिखी जाएगी। मतलब मैं बोलूँ कि लोग आपके आसपास वाले इस स्टोरी को याद करेंगे, लोग आपके आसपास वाले स्टोरी की मिसालें देंगे। I am not joking. Time आने पे आपको पता चलेगा कि किस तरीके से लोगों को जब ये बात पता चलेगी तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा you know appreciate होने वाली है। Oh my goodness, so strong, this person is so strong, coming to you for strengthening the bonds. इनको ये नहीं पता कि कितना टाइम लगेगा, इनको ये नहीं पता कि कितने बार में आप मानोगे, कितना टाइम लगेगा, बट the thing is कि they have made their mind. कोई भी एनर्जी, कोई भी इनका बड़ा, कोई भी इनके घर का या कोई भी पर्सन इनके रास्ते में ब्लॉकेज नहीं डाल पाएगा। मतलब नो मैटर कितनी भी बड़ी मुसीबत तो वो दिख रही हो ना, ये उसको फेस करने के लिए रेडी है। Because they are like कोई इनसे कुछ भी फालतू बोले ना, इन पे इनको ध्यान नहीं देना है क्योंकि उससे कुछ होना नहीं है, टाइम वेस्ट होना है। तो they are like कोई कितना भी कुछ बोलता रहना, इनको करनी अपने दिल की है। Very you know Will power बहुत स्ट्रांग है, दृढ़ निश्चयता है, करना इनको अपना ही है। एक बार आपको मान लिया अपना तो उसको ये कर देंगे, आपका भी नज़रिया बदल देंगे अपनी ओर, अपना अपनी ओर देखने का, ठीक है। इस रीडिंग की एनर्जी कैसी लगी बताइएगा ज़रूर, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो कमेंट सेक्शन में लिखिए I welcome my love, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रीडिंग का लिंक है, देख के ज़रूर जाएगा। It's totally free. मिलती हूँ अगली रीडिंग में न्यू एनर्जी के साथ। Bye bye.